कांवड़ियों का शुचिता के नियम हैं। अगर कांवड़िया पेशाब भी जाएगा तो कांवड़ किसी को पकड़ाएगा या पेड़ पे टांगेगा और उसके तुरंत बाद नहाएगा, तभी वो उसको कैरी करता है। उनकी शुचिता के नियम है, तो उसके लिए आग्रह है। और ये कोई एक पक्षी थोड़ी है, बड़े-बड़े होटलों पर बड़े-बड़े स्तर पर हलाल मीट लिखा जाता है। काहे के लिए? आप कहीं भी जाके क्यों नहीं खा लेते?
दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार, मैं आपकी मुलाकात कराता हूँ श्री तुफैल चतुर्वेदी जी से, जो एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर नाम है पूरे देश में, जिनके लोग वीडियो इंटरव्यू सुनते हैं और पूरे देश में उनके बहुत ज़बरदस्त फॉलोवर हैं। यहाँ तक है कि भाजपा, विश्व हिंदू परिषद, तमाम हिंदूवादी संगठन उनके विचारों को आत्मसात करते हैं और आज तक उनका इन संगठनों ने विरोध नहीं किया, हर एक उसमें फेवर किया और जो वो तथ्य देते हैं वही तथ्य लोग ले करके अपनी अपनी स्क्रिप्ट बनाते हैं, अपने अपने। यहाँ तक है जो तुफैल साहब बोलते हैं वही भाजपा में या संघ में वही जाके आवाज़ होती है। हर चीज़ को पहले ही वॉच कर लेना, जो जो आपने बताया, जो सम्मेलन हुए वो अपने आप के एक रिकॉर्ड रहे। इस देश में ख़ास तौर से प्रगतिशील प्रगतिवादी हिंदुत्व, सकारात्मक हिंदुत्व को अगर किसी ने एक किया तो दो लोगों के नाम मुख्यतः रहते हैं, एक श्री तुफैल चतुर्वेदी जी के, दूसरा पुष्पेंद्र कुलश्रेष्ठ जी के। अभी गोधरा फिल्म का उद्घाटन हुआ, ये गोधरा फिल्म का फिल्म प्रभु यहाँ पर हुआ दिल्ली में, तो उस पर भी आप प्रमुख अतिथि थे, आप और ख़ास तौर से कुलश्रेष्ठ जी। इन सब के साथ ही आपका सबसे बड़ी बात रही कि आपने समय से पहले हर एक चीज़ में सचेत किया। कोई भी हिंदुत्व पे या कुछ आया, 370 के सबसे पहले ज़बरदस्त मांग तुफैल चतुर्वेदी जी ही करते थे। तुफैल चतुर्वेदी जी राम मंदिर के लिए तमाम मामलों को बिन सबूत हमेशा उठाते रहे और जो किसी भी दूसरे मजहब की कोई कमियां नहीं तो उसको विथ प्रूफ उन्होंने साबित किया। यही एक वजह है कि आपके मतलब किसी ने अगर मुखालफत करने की भी कोशिश की है तो आपने प्रश्न उत्तर दे करके और बाकायदे उनको सेटिस्फाइड किया। कई बार ऐसा मामला हो जाता है कि लोग आते हैं, उनका मतभेद होता है, तो तुफैल साहब और पुष्पेंद्र कुलश्रेष्ठ जी हमेशा उनसे बहस करके अपनी तर्क देते हैं, फिर उनसे पूछते भी, खासतौर से तुफैल साहब को हमने भी कई बार देखा, वो उनसे पूछते हैं कि हम सही कह रहे हैं कि, फिर वो लोग एक्सेप्ट भी करते हैं। दूसरी आपको बताना है कि आपने 2023 में एक सम्मेलन किया था, उस सम्मेलन को बड़ा याद किया जाता है देश के इतिहास में, दिल्ली में, और जिस तरह से आपने एक दिशा दी है उसी गाइडलाइन में आपको बतलाना है कि एक लकीर खींच दी है, ना उस गाइडलाइन को कोई छू पा रहा और ना ही कोई मिटा पा रहा, ना कोई डिस्टर्ब कर पा रहा, क्योंकि इतनी बैलेंस वो है हिंदुत्व की जिसको लोग स्वीकार कर रहे हैं आज, इसीलिए सबसे ज़्यादा देश में फॉलोअर। तो फिर साहब जी, अभी कांवड़ यात्रा का रहा, तो कांवड़ यात्रा में जिस तरह से कोर्ट का डिसीजन आया ये सब रहा, तो और कोर्ट में जिस तरह से उन्होंने कहा जज साहब ने कि मैं खुद होटल जब किसी रेस्टोरेंट में जाता हूँ, उन्होंने व्यक्तिगत भी एक कमेंट्स किया। इसके बाद जिस तरह से एक फर्जी संस्था और एक मतलब फर्जी तो नहीं, उसको एक प्रकार से पॉलिटिकल संस्था ने मूव की एप्लीकेशन, टोटल इंडी गठबंधन हो गया। तो आप क्या समझ रहे हैं, क्या देश के लिए इस तरह का कोई भी अच्छा वो होगा, ये लोग रोकेंगे?
आप संभवतः जो विषय है कि कांवड़ यात्रा में लोग खाने पीने के जितने भी केंद्र हैं उन पर नाम लिखकर और उनके स्टाफ का नाम लिख के लगाया जाए, इसके लिए जो एक uttar pradesh सरकार ने आदेश जाहिर किया, जारी किया, उसके बारे में आप कह रहे हैं। एक बात ध्यान रहे कि ये कानून या जो आदेश है प्रांत सरकार का, ये Yogi जी नहीं लाए हैं, ये शुभ मुलायम सिंह जी के पुत्र अखिलेश यादव के समय में आया है। इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए भी आदेश हो चुके थे। पुलिस के पास वैसे ही अधिकार हैं ऐसे विषयों पर दृढ़ता के साथ रोकने के लिए। आप किसी भी ट्रेन पर जाएं, रेलवे स्टेशन पर जाएं, वहाँ जो भी स्टॉल होते हैं बेचने वाले, उन पर नाम लिखा होता है, क्या-क्या सामान दे रहे हैं, कितना वज़न होगा, ये लिखा जाता है। ये सामान्य व्यवहार है, कुछ विशेष व्यवहार नहीं है, मगर इनको बरता नहीं जाता, छूट दी जाती है। अच्छा, कांवड़ के साथ एक ये है कि कांवड़ियों का शुचिता के नियम हैं। अगर कांवड़िया पेशाब भी जाएगा तो कांवड़ किसी को पकड़ाएगा या पेड़ पे टांगेगा और उसके तुरंत बाद नहाएगा, तभी वो उसको कैरी करता है। उनकी शुचिता के नियम है, तो उसके लिए आग्रह। और ये कोई एक पक्षी थोड़ी है, बड़े-बड़े होटलों पर बड़े-बड़े स्तर पर हलाल मीट लिखा जाता है। काहे के लिए? आप कहीं भी जाके क्यों नहीं खा लेते? आपके ही मानक मानक हैं, आप ही के नियम चलेंगे, दूसरे के के आस्था का कोई सम्मान नहीं। तो कोर्ट ने जो ये उसको इंटरिम वो दिया है, स्थगन किया है कुछ समय के लिए, मुझे नहीं लगता कि वो चल पाएगा कोर्ट में। और जज ने एक भारत की विशेष समस्या है कि जिस पर हम बात कर रहे हैं उसके अध्ययन करे बगैर बाहर से हम अपने हिसाब से निर्णय लेने लगते हैं। जज ने जिसने ये कहा कि मैं एक जाता था और मुस्लिम और रेस्टोरेंट था उसमें खाता था, उसको मालूम है कि हलाल करने के नियमों में खाने में थूकना है, इससे हलाल बनता है। अगर कोई मुसलमान किसी गैर मुस्लिम चीज़ को लेता है और उसमें पहले से किसी मुसलमान ने थूक दिया है तो वो हलाल कहलाएगा। ये व्यवस्था है उसकी। मौलाना उसको तो पता नहीं है कि खाना कैसे मिला, और ये सामान्य व्यवस्था है। सुन्नी ये कहते हैं कि शिया खाना थूक के खिलाते हैं, तो इन बातों के विरोध में वो ये समझते हैं कि वो खाना खाते हैं, वो, वो कुछ खाएं हमारी तरफ से, उनकी इच्छा, मगर जो नहीं खाना चाहता उसको फोर्स कैसे किया जा सकता है?
मुसलमान को ये कैसे कहा जा सकता है कि तुम हलाल मत खाओ, उसकी बात आस्था का विषय है। तो ये ऐसा विषय है जिसको दृढ़ता के साथ सभी को, और वो एक जगह का मामला नहीं था, मध्य प्रदेश का भी था, राजस्थान मध्य प्रदेश में उज्जैन में ये आदेश हुए थे कि वहाँ प्रत्येक होटल पर मालिक का नाम लिखा जाए। गुजरात में इस तरह की चीज़ें मिल जाती हैं। गुजरात में तो कंसार एक जाति है जो कांसे के बर्तन बनाती है, वो नॉर्मली मुसलमान हैं। कंसार थाल नाम से सूरत का, अहमदाबाद का, यहाँ पूरी एक चेन है, और वो मुसलमान है, याकूब शेख की है। तो जो नहीं खाना चाहता, क्योंकि वहाँ थूकने की प्रैक्टिस है, और इसके सैकड़ों वीडियो काफ़ी दिनों, पिछले दिनों में व्हाट्सएप पर आए हैं। पहले किसी को पता लगता था तो कोई ज़रिया नहीं था मालूम करने का कि क्या हो रहा है, कैसे मालूम पड़ता आज से बीस साल पहले। मगर अब व्हाट्सएप है, तुरंत जब कोई घटना होती है कि वो पेशाब करके खाना खिला रहा है, फलों में थूक रहे हैं, फलों में पेशाब कर रहे हैं, गंदगी फैला रहे हैं, गौ मांस खिला के समोसे बना रहे हैं, इस तरह की जो गंदगियाँ कर रहे हैं, अब वो तुरंत फैल जाती हैं। कुछ अतिरंजित भी होंगी मगर होती हैं। तो अब लोगों के सामने आ रहा है तो लोग चाहते हैं कि अपनी शुचिता का पालन करें। इसमें कोर्ट का एक टांग डाल रही है। ये एक ऐसा फजूल का काम है जिसमें उसको नहीं पड़ना चाहिए। मुझे क्या खाना है ये मैं तय करूंगा। और कोर्ट को, व्यवस्था को, राज्य को सेक्युलर होना चाहिए, एक नियम है इसका। मुझे क्यों सेक्युलर होना चाहिए? मैं घोर सांप्रदायिक हूँ और उस पर गर्व है मुझे, मेरी कोई ज़रूरत नहीं सांप्रदायिक होने की। मेरे घर में एसी लगे हुए हैं, कंपनी को पता है कि मैं कंप्लेंट करता हूँ ठीक होने की, तो वो मुझे बताते हैं कि साहब आज कोई हिंदू लड़का नहीं, कल भेजेंगे। उनका ली, लीडर जो है वो मुसलमान है, उसे पता है कि मैं नहीं अलाउ करूंगा। मैं क्यों अलाउ करूं? मेरे घर में मांसाहारी नहीं आ सकते तो नहीं आ सकते। और मांस से भी ज़्यादा मुद्दा है गौ मांस का, बड़े के मांस का। हम, और ये आज से नहीं, अठारह सौ सत्तावन का सारा संघर्ष इस बात पे था कि कारतूसों की चर्बी गौ, गौ की, कार, कारतूसों पर गौ की चर्बी डाली गई थी। पूरी पूरी ईस्ट इंडिया कंपनी, सैकड़ों रियासत, दिल्ली की मुगल सल्तनत, लखनऊ की मुगलों के बगल बच्चे, सारे के सारे ध्वस्त हो गए, लाखों लोग मारे गए, सिर्फ इसलिए कि वो वो जो चर्बी थी वो गौ की थी। सुअर की चर्बी तो ये ना कांग्रेसी ने घुसेड़ी है, वामपंथियों ने, सुअर की चर्बी कभी नहीं थी, वो गौ की चर्बी थी, बवाल था। हमारे लिए आस्था के प्रश्न है, हमने हजारों बार सर कटवाए और काटे हैं। तो हमारे साथ ऐसी बदतमीजी करेंगे तो हम दृढ़ता से उसका बचाव करेंगे।
तो फिर साहब, अभी एक पूरे देश में एक तरह का मूवमेंट चल रहा है, काफ़ी दल मिल करके कहीं कह रहे हैं सनातन ये एक यह है, बीमारी है, इसको ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है, हम इसको दफन कर देंगे। उधर ममता बनर्जी लगातार कह रही हैं कि बंगा वहाँ बांग्लादेश से जो भी आएगा हम उसका स्वागत करेंगे, हम उसको रहने के लिए, खाने पीने के लिए और यहाँ रहने देंगे। बांग्लादेशियों का खुला समर्थन कर रही हैं, रोहिंग्याओं का खुला समर्थन कर रही हैं। इधर congress party खुल करके कर रही है सनातन धर्म का विरोध करना। तो आपको क्या लग रहा है कि जिस तरह से एक पूरी पूरी ज्योग्राफी बिगड़ रही है पूरे देश की और सीमावर्ती जितने भी क्षेत्र हैं उस पे जो फैक्ट आ रहा है कि वहाँ पे आबादी जो है वो हिंदुओं की कम हो गई है, दूसरे बाहरी लोग बांग्लादेशी बहुत बच गए, तो क्या देश में ये लोग कोई उपद्रव कर लेंगे?
आपका जो ये प्रश्न है इसके दो हिस्से हैं, मैं दोनों हिस्सों को लेना चाहूँगा। एक तो वैश्विक स्तर पर, कोई भारत में नहीं, फ्रांस में भी, इंग्लैंड में भी, जर्मनी में भी, अमेरिका में भी, नीदरलैंड में भी और कंट्रीज़ में भी, भारत में भी प्रजातंत्र जहाँ जहाँ है वहाँ प्रजातंत्र इस्लामियों का टूल बना हुआ, उपकरण बना हुआ। उसका कारण है किसी भी कॉन्स्टिट्यूंसी में डेढ़ लाख दो लाख मुसलमानों के वोट हैं। इलेक्शन लड़ने वाले किसी भी व्यक्ति को सूझता है कि तीन लाख मेरे हैं, दो लाख इनके मिले, पाँच लाख में सीट निकल जाएगी, तो वो उनके सामने पूंछ हिलाता रहता है और तलवे चाटता रहता है। और इस्लामियों की चूँकि राजनीति का तात्कालिक व्यवस्था रहती है, पाँच साल में इलेक्शन जीत जाएंगे, पाँच साल उसके बाद काम करेंगे जो भी करेंगे। तो वहाँ सारी दुनिया में ये व्यवस्था है, हर जगह। इवन इंग्लैंड का जो प्रिंस चार्ल्स हैं वो मस्जिदों में जाते हैं अपने आप को उन, और ये देख रहे हैं कि क्या हश, हश, हशर हो रहा है। तो ये सब स्थिति है। तो जहाँ जहाँ आपने ममता का जिक्र किया या अखिलेश यादव हैं, लालू प्रसाद यादव हैं या Congress के लीडर हैं शरद पवार हैं, सबकी दौड़ इस पर है कि मुसलमानों के वोट इकट्ठे हो जाएं। अच्छा, अन्य लोगों के वोटों की, अन्य लोग जातियों में बंटकर वोट करते हैं, जातिगत सत्ता एक तथ्य है भारत का। कुछ लोग ऐसे हैं जो जातिगत व्यवहार नहीं करते, शेष लोग करते हैं, मगर उसके लिए जिम्मेदारी हमारे आचार्यों की है। हिंदू कौन है? हिंदू नष्ट हो रहे हैं, आखिर पाकिस्तान बन गया, अफगानिस्तान बन गया, बांग्लादेश बन गया, कश्मीर से निकाल दिए गए, यहाँ भी सैकड़ों कश्मीर बन गए हैं। ऐसे मोहल्ले delhi में हैं जहाँ पर पुलिस नहीं जा सकती, वो उसको रेड जोन बोलती है। क्यों ऐसा है कि वहाँ की डेमोग्राफी बदल गई। तो डेमोग्राफी बदलना, सावरकर जी का जो सूत्र है कि धर्मांतरण केवल धर्मांतरण नहीं होता है, एक हिंदू कम नहीं होता है, एक शत्रु बढ़ता है, राष्ट्रांतरण होता है, ये पुरानी बात है। तो इसके बदले में इसको बदलाव कैसे किया जाए कि घर वापसी की जाए। अब घर वापसी कैसे हो? हिंदुओं के जो आचार्य हैं वो तो सुसरे राधे राधे इस इस किस्म की बातों में लगे, कथा सुन लो, मेरे चेले बन जाओ, मेरे मंदिर आ जाओ, मेरे से। और हिंदू हैं क्या? हिंदुओं की परिभाषा पहली बार जो ढंग से दी है वो सुप्रीम कोर्ट ने दी है, और ये है परिभाषा हिंदू कोड बिल के लागू होने के समय कि जो इस देश में मुसलमान, पारसी, ईसाई, यहूदी नहीं है वो हिंदू है। और अगर वो ये कहता है कि वो हिंदू नहीं है तो ये सिद्ध करना उसका दायित्व है कि वो हिंदू क्यों नहीं है। यानी जो आलू नहीं है, तोरी नहीं है, लौकी नहीं है, कद्दू नहीं है, वो टिंडा है। ये कौन सी भाषा हुई?
आप मेज़ पे भी सो सकते हैं, ज़मीन पे भी सो सकते हैं, आप सोफे पे भी सो सकते हैं, मगर उसे चारपाई नहीं कह सकते, चारपाई की परिभाषा अलग है। तो उसका कारण ये है कि चूचू का मुरब्बा बना रखा है और आचार्यों ने हमारे सारे के सारे, चाहे वो मध्वाचार्य हों, वल्लभाचार्य हों, शंकराचार्य हों, ये सारे के सारे जो मूल वैदिक मत हैं उससे भिन्नताएं हैं, अपनी अपनी व्यक्तिगत दुकानदारियाँ हैं। हिंदुओं की शक्ल नहीं बनने देते। तो कोई मुसलमान अगर घर वापसी करना चाहे, ईसाई घर वापसी करना चाहे तो जाए कहाँ? उसके लिए कोई व्यवस्था दोगे ना? व्यवस्था देने की स्थिति नहीं है और व्यवस्था देना नहीं चाहते, बनाना नहीं चाहते, करना नहीं चाहते, क्योंकि उससे उनकी दुकान आहत होती है। तो ये एक बड़ी ख़राब स्थिति है। मगर पुरुषोत्तम जी जो high court, Uttar Pradesh high court के चीफ जस्टिस रहे, उनकी किताब है क्या हिंदू मिट जाएंगे। उनसे एक बार मेरे एक मित्र की बात हुई थी तो उन्होंने कहा था कि हिंदुओं के बचाव को कोई रास्ता है? उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। तो पलट के बोले केवल दो रास्ते हैं, या तो सारे हिंदू आर्य समाजी हो जाएं या सिख हो जाएं, तब बचेंगे, वरना नहीं बचेंगे। तो इलाज वही है।
तो फिर साहब आपने एक बा-, एक बार बड़ी अच्छी बात कही थी और उसको तमाम लोगों ने उस समय समर्थन किया था और ये भी कहा था कि ये विचार पहले लोगों के दिमाग में नहीं है। आपने कहा था कि 10 लाख लोग, 2 लाख पुजारी हैं और धर्माचार्य हैं और, अ, त-, तमाम पायनियर हैं, ये सब अगर द-, हिंदू धर्म के एक हो जाएं और एक साथ यदि कहीं पे अनशन कर दें या प्रदर्शन कर दें तो इनको लफ्ज़ जिहाद के उस पे जो भी इस तरह का कुछ करेगा उसको मृत्युदंड तक दिया जा सकता है, ऐसा नियम हो सकता है। तो आपने बात कही थी, बाद में लोगों ने एक्सेप्ट किया, इस चीज़ को इन लोगों ने फॉलो क्यों नहीं किया? आपने कहा ये कहना था कि अगर ऐसा हो जाएगा तो एक मिनट में ही, एक दिन में ही ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, मगर इन लोगों ने अख्तियार क्यों नहीं किया उसको?
देखिए, आप बात कर रहे हैं लव जिहाद, लव जिहाद की बात कर रहे हैं। लव जिहाद बेसिकली high court, Kerala के हाई कोर्ट ने कहा है कि ईसाई वहाँ ले गए थे और ईसाई लड़कियों को मुसलमान बनाने का काम चल रहा है, हिंदुओं की वजह से नहीं आया, कोर्ट की वजह से आया।
मेन बात बोलना तो
तो उसके लिए लव जिहाद का एक सिस्टम बनाया हुआ है, सारे विश्व में है। अपनी लड़की चली जाएगी तो बिल्कुल छाती पड़ जाएगी, हाय हाय करेंगे, और दूसरे की आएगी तो प्रसन्न होते हैं।
नहीं, आपके
तो इस व्यवस्था को रोकने के लिए ये जो ये धर्माचार्य हैं, इनके बस का ये काम नहीं है, चूंकि ये तो अपनी व्यक्तिगत दुकान चला रहे हैं ना, ये तो राधे राधे कर रहे हैं। कन्हैया जी आप, आपके रास को टाइम हो गए, सो आप कृपा करके रास मंडप में पधारो। छाती पर नहीं फटती, दिखाई नहीं देता कि छाती पे रखी है मथुरा में ईदगाह कृष्ण जन्मभूमि पे। ये जो कन्हैया लिए फिर रहे हो, ये बेसिकली तुम्हारी दुकान ही तो है। यहाँ से लेकर अगर राजस्थान में चले गए और वहाँ मंदिर क्रिएट कर दिया, चित्तौड़ वालों से कहा तो उन्होंने नाथद्वारा बना दिया। नाथद्वारा क्या करा, यहाँ से दुकान उठा के वहाँ ले गए। यहाँ पर औरंगजेब तुम्हारी दुकान खत्म कर रहा था। उस धर्म की रक्षा के लिए, उसकी मानसिकता के लिए क्या किया अपने भाइयों के साथ। अब तिलमिलाहट हो रही है कि वो नवबौद्ध बन रहे हैं, but who is responsible for this? अपने ही कर्मों से तो है। हमारे साहित्य, आपको आपके पाठक हो सकता है मुझसे रोष में आ जाएं, तुलसीदास की पंक्ति है ये, पूजिए विप्रशील गुणहीना शूद्र न गुणगण ज्ञान प्रवीणा। शूद्र विप्र शील गुण से हीन हो ब्राह्मण तब भी उसका पूजन करो, और शूद्र ज्ञानी गुणवान हो तब भी उसका सम्मान मत करो। आज निश्चलानंद जैसे लंपट लोग वो कहते हैं कि मंदिर को, शूद्र को, दलित को मंदिर में आने की आवश्यकता नहीं, बाहर से ही हाथ उसके शिखर को देख के हाथ जोड़ ले। उन्होंने लानत भेजी तुम पे भी और मंदिर पे भी, आते ही नहीं। अपने कर्मों से, किसी और की बात नहीं। भारत में सबसे ज्यादा पढ़ा लिखा राज्य शैक्षिक दर जिसमें है वो केरल है, मगर जिला सबसे ज्यादा अल्मोड़ा है। कोई तरीका है बचने का? तो
उसी के बाद टमटा वो विधायक बने।
अपने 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 भाई को आ, को पददलित करना, उसके प्रति अपमानजनक व्यवहार करना, जिसने गौमांस काटा, जिसने मंदिर तोड़े, जिसने किताबें जलाई, जिसने लाइब्रेरी जलाई, जिसने आचार्य मारे, उसके सामने तो पूंछ हिलाते थे। ये किसी और की नहीं, वल्लभाचार्य जिसकी ये पलटन सारी नौटंकी करती मथुरा में, ये ससुरा खुद गया अकबर के दरबार में, राज मुगल बादशाह के सामने जो गौमांस खाता था उसके सामने बोलने की हिम्मत नहीं थी। और अपना जो भाई है, जो जो दलित है, मंदिर आ रहा है, रोता पीटता, उसको दुत्कार रहे हो अपने लोगों को। तो ये हिंदुओं की स्थिति। मगर अब चूंकि लोगों में सजगता आ रही है, केवल 10% लोग भारत के 120 करोड़ तो हैं, केवल 10% लोग ये सपना आंखों में ले आए। दो लोगों की घर वापसी करनी है, मेरे जीवन का लक्ष्य ये दो लोग। 10 साल में समस्या निपट जाएगी, मगर ये करना पड़ेगा। और करने के लिए अपने बेटे को दहेज की सीढ़ी से <laughs> उतार के बहू लेकर आना बंद करना पड़ेगा। अपने बच्चों की भगवतियों से शादी कराओ, हो जाएगा।
ये सबसे पहले आपने डिमांड की कि दो लोगों को,
नहीं, ये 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 आर्य समाज के आचार्यों का काम है, सावरकर जी का काम है, मैं तो उनका ही बिल्कुल सामान्य नकीब।
उन्होंने हिंदुत्व में भी उल्लेख किया, जो उनकी किताब है हिंदुत्व में इसका उल्लेख।
बढ़िया, इतना कर लें, इतना कर लें, सब कुछ सुधर जाएगा, मगर करना पड़ेगा, और नहीं करेंगे तो कैसे होगा? तो ये समस्या समाधान हो सकता है, अभी समय है।
अभी हम बात कर रहे थे श्री तुफैल चतुर्वेदी जी से। देखिए, आपने बड़ा अच्छा सबसे पहले आपने सम्मेलन में भी कहा था कि 10 लाख में लगभग 4 लाख सन्यासी हैं, 2 लाख पुजारी हैं, तमाम धर्माचार। और आपका ये कहना था कि अगर 10 लाख लोग एक दिन की भी स्ट्राइक कर दें तो इस देश में, बाद में लोगों ने विचार किया कि वास्तव में ये चीज़ यदि पहले हो जाती तो जैसे BJP विपक्ष में थी या मान लीजिए उस समय सत्ता पक्ष बहुत खिलाफ था राम मंदिर और इशू में, अगर ऐसा हो जाता तो वास्तव में निकल एक अलग क्रांति होती और हिंदुत्व में जो ये अरंगे आ रहे थे ये रुक जाते। तमाम ऐसे सलूशन आपने दिए हैं जिसको आज भी तमाम फॉलोवर हैं। यही एक वजह है कि तुफैल चतुर्वेदी जी का अपना एक अलग अंदाज है जिसको लोग एक्सेप्ट करते हैं, यही और सबसे ज़्यादा लोग फॉलोवर्स हैं। ताजुब ये है इन सब के होने के बावजूद भी आप बराबर गैर राजनीतिक बने रहें। आपको राज्यसभा का तमाम उसका ऑफर हुआ, मैं कभी भी आपने एक्सेप्ट नहीं किया। और ख़ास तौर से हिंदुत्व को मजबूत करने पे आपका अलग एक योगदान रहा जो हमेशा याद किया जाता है। दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार।